हाई फ्रेंड्स में आपका स्वागत करती हूं आज हम पढ़ने वाले हैं प्रमो कंतराष्टी संग्टन और संबिलन लास्ट के दो दिन बचे हैं जो जो भी रिविजन वाले टॉपिक है वह हम कर ले रहे हैं जल्दी जल्दी जहां अब यह जो जो मैं आज कोशन करा रही वही वही टॉपिक मैंने लिये हैं आज का वीडियो जल्दी हो जाएगा क्योंकि हम अगले सुबह में और वीडियो करने वाले हैं बहुत इंपोर्टेंट मध्यपदेश करन्ट पूरा मेराथन पढ़ने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह हमारे इसी सीरीज का अ संबिलन से पहला दिखते हैं वैस्विक योग संबिलन कहां हुआ था वैस्विक योग संबिलन 2021 भारत में हुआ कहां पर हुआ भारत में हुआ दूसरा है नाटो सिखर संबिलन देखो नाटो जो है उत्तरी अट्लांटिक संधी संगठन मतलब यह आपका जो है नाटो है ज उननका उनका संगठन है इसकी स्थापना हुई थी नॉटो का किaden कोई स्थापन कोई ौनी सो नॉन अचास नौ ौनौ वर्थमान त्यें सथापन में धेफ़ी स्थापन में 30 सदस्तेश हैं उनकर नाटो सिखर समयलान का 2021 का में वील्जीयम नंओ सदसेस में 30 हैं और 31 वा जो सम्मेलन हैं 2021 में जो हुआ है वो है व्रुजेल्स या बैल्जियम में हुआ है वेल्जियम के ब्रुजेल्स में हुआ है और 30 वा सम्मेलन 2019 में बाट कोट लंदन में हुआ था तो आपको याद रखना है 2019 का बाट कोट लंदन में नाटो का और 31 वा ग्रुप 7 इसको बोलते हैं विश्व के जितने भी विक्सित आर्थे व्यवस्ता है उनका एक संगठन है और G7 में कौन-कौन से आते हैं UK, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जपान और अमेरिका ये एक बार PSC ने पूछा था कि इन में से कौन G7 का सदस्त नहीं है तो ये ध्यान रखिएगा कौन-कौन से हैं UK, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जपान, अमेरिका, 47 वा जो संगठन है अभी तक 46 संगठन है हो चुके हैं 2021 में 47 वा संगठन है UK, UK में United Kingdom में, तो G7 सिखर संगठन है 47 वा कहा होना है UK में, 46 वा जो था 2020 में अमेरिका में होना था लेकिन वो रद्ध हो गया था कोरोना के कारण, नाटो का 31 संगठन है 2021 ब्रुजेल में, 2019 बाटकोट लंदन में और 2020 में होना था वो हुआ ही नहीं है, G7 सिखर संगठन कब बना था, 1975 में बना था, 2021 का कहा होना है UK में होना है, फर है दूसरा संक्तराष्ट परिवान सम्मेलन, बीजिंग में हुआ, एक्टूबर 2021 में होना है, सौरी, तो दूसरा संक्तराष्ट परिवान सम्मेलन कहा होना है, बीजिंग में होना है, 2021 में और आप से पूले पहला कब हुआ था, तो पहला त तुलकमेनेस्तान के अर्गावात में हुआ तुलकमेनास के अश्रगावात में हुआ तलू 2016 में समयरिया है पहला को दोजर इन दूसरा होगा यहां पे एकॉल सभ्ह्य को इसमेद को भारत अमेरिका जंपान और अगला है ब्रिक्स, ब्रिक्स में 5-10 से हैं, ब्राजील, रसीज, आई से हो गया इंडिया, चाइन, साउथ अफरीका, साउथ अफरीका लास्ट में जुडा था, जब 2009 में इसकी स्थापना हुई थी, आप से पूचे ब्रिक्स कब बना था, था था, 2010 में दक्षन अफरीका सा पre quan प्रिक हेव n doable गया था आप लुघन सस्लेंग में必要 열े तन पीटर वर्क कंपा सेंट पीटर वर्लों सब्सक्राइब मों करते क्वर्ट कि ऊसनी करे का सब्सक्राइब वर्ग में तर्फा कंपे स्यक्राइब में मतलब धूर। सब्सक्राइब होना है वह हमारे भारत में होना है यह धियान रखी का सैंट पीटर वक्त अफ्रीका है तो भी दक्षिड अफ्रीका में हुआ अगला है जी 20 सिखर समया फ्रेंट इसको जरूर्व टैलीग्राम गुरूप का लिंक मिला है आप उसको जरूर टैलीग्राम गुरूप मिलेगा उसको जोड जाएगा तकि आपको इंपोर्टेंट वीडियो पीडियाप मिलती रहें इसके अलावा अगर आप प्री और मेंस के नोट्स लेना चाहते हैं तो भी बुकिंग कर दीजिए 25 तारिक लास्ट है जो पुराने रेट पर आपको नोट्स मिलेंगे क्योंकि 25 के बाद रेट बढ़ जाएगी मेंस की टोटल 39 बुकलेट हैं अगर इसमें आप सौल पेपर भी लेना चाहते है मेंस के तो 8 बुकलेट और जो जाएंगी जिससे आपकी सेथारीज बुकलेट हो जाएंगी इनके साथ आपको 25 वाटसब का पेट गुरूप भी मिलेगा जिन में आपको कोशन आंसर दिये जाएंगी इसी प्रकार से 12 फाइल आपको प्रीलिम्स की मिलेंगी प्रियो मेंस के पैकेज में आपको डिसकाउं G20 सिखर सम्मेलन की स्थापना कव हुई थी 1999 में हुई थी ये 20 बिकासी लर्थ व्यवस्ताओं का संगठाने कौन G20 कव हुई थी 1999 में कौन कौन से इसके सदस हैं भारत अरजंटीना आस्ट्रेलिया ब्राजील कनाडा चीन EU मतलब यूरोपियन यूनियन फ्रांस जर्मानी इंडोनेशिया इटली जापान मैक्सिको रूस साओधी अरफ दक्षर अफरीका दक्षर कोरिया तुर्की व्रिटेन और सेंक्तराज अमेरिका अब अभी तक कितने हो चुके हैं अभी तक 15 जी सम्मेलन हो चुके हैं सोलवा जो जी टुएंटी सम्मेलन है वो इटली में होगा सोलवा कहां होगा याद रखेगा सोलवा जी टुएंटी कहां होगा इटली में सोलवा कहां होगा इटली में होगा सत्रवा कहां होगा सत्रवा 2022 में इंडोनेशिया में सोलवा 2021 में इटली में अठारवा होगा दो 2024 सोल वा इतली में 95 सा चल रहा है शोल सोंवा इतली में 22 वाला इंडोनेशिया में दौलत यूइस वाला इंडोनेशिया में दोजार थे इस ख़ौशा ब्राजियल में तो करे में ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की वर्चुल वैठक तो इसके सदस वर्चुली बैठक हुई और इसकी अद्यक्ष तक इसने करी विदेश मंत्री एस जैसंकरने की जल्वाई सिखर समिलन जो हुआ 2030 के लिए हमारी सामूहिक तेसदोर अब है एड्यूकन का आयोजन 2020 में 2020 में हुआ नहीं तो फिर एड्यूकन 2020 का आयोजन 2021 में हुआ इसका आयोजन किसके द्वारा हुआ केंद्रिय सिक्षा मंत्राले द्वारा हाट ओफ एसिया सम्मेलन कहां हुआ हाट ओफ एसिया सम्मेलन तजाकिस्तान के दुसामबे में हुआ हाट ओफ एसिया सम्मेलन तजाकिस्तान के दुसामबे में 6 राइसीना डायलोग, चटवा राइसीना डायलोग 2021 का हुआ मोदी जी की दोरह कॉंफरेंसिंग से हुआ इसमें अथिती कौन थे रवांडा के राष्टपती और डेन्मार्ण के प्रिधान मंत्री। सोल्व प्रवाशी संमिलन का किसके द्वारा हुआ विदेश मंत्राले द्वारा और विशय था आत निरहवर में योगने याध रखी गई की प्रवासी संमिलन सॉ धर्वाथ अरभ में वर्चुओली ह ciekके। सूलवा कहां थे अभी में आपको बताया था कि सोलवा जी 20 सम्मेलन कहां होगा इटली में 2020 में सथ्यान संविलन तो एक आसियान जो है दक्षिरपूर का एसी राष्टो का संग्ठन है इसमें सदस से इस्थापना थी वो नीशो सरसट में इसकी स्थापना हुई और इसके सदस से देश दस है इसकी जो पीडियाफ है मैं आपको टेलिग्राम ग्रूप में डाल दूंगी तो एक वा सब्सक्राइब जो सेत्रुसवा आशियान सम्मिलन है वियतनाम की मेजवानी में वर्चुली हुआ है तो इस वा एक साथ होगा ब्रुनेई में होगा अगला है गुटनिर्पिक शांदलन, गुटनिर्पिक शांदलन को नेम से के इस नाम से जानते हैं, गुटनिर्पिक शांदलन की जो स्थापना हुई थी, वो 1961 के τοी, बिलगरेट सम्मिलन के तहत और इसमें 120 सदस है, 2012 की अनुसार इसमें 220 सदस हैं, 2019 का कहा हुआ था, अजर वेजान बाकु में हुआ था, और ये अठारवा हुआ था, 2019 का अजर वेजान बाकु में हुआ था, 2020 का वर्चु अली हुआ, अध्यक्षता अजर वेजान के राष्टपती इलहाम अलियेव ने की थी, संगाई सहयोग संगठन के स्थापना कव हुई थी, 2009 में हुई थी, संगाई सहयोग संगठन में कितने से देश है, 8 देश है, कौन कौन से है, पकिस्तान को जिसमें हटा दिया गया है, चीन, रूस, भारत, पकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, तजिकिस्तान और उजवेकिस्तान, बीसवा संगाई सहयोग संगठन का 2020 में कहा हुई रूस में, उननीसवा संगाई सहयोग संगठन का 2020 में कहा हुई रूस में, उननीसवा संगाई संगठन का 2020 में कहा हुई हुआ एक इस में होगा और 21 सामे में होगा यह ते हमारे आज के इंपोर्टन टॉपिक है और इससी के सगधन और सदस्वां से एक प्रैश्ण आता ही बाता है कल में आपको खुचन करवाओ यह कुछ कर वाओं कर अफियर मद्यो प्रिदेश करेंट फ्यर मद्य कर अफियर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ओके फैंस, थेंक यू